Hello everyone, welcome you all on conceptual economics. आज हम डिस्कस करने वाले हैं topic aggregate demand and aggregate supply. In topics को डिस्कस करने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये टॉपिक्स का इवोल्यूशन कहाँ से हुआ। एक्चुअल में हुआ क्या था, 1929 में पूरा वर्ल्ड इकोनॉमी एक प्रॉब्लम फेस कर रही थी। प्रॉब्लम का नाम आपने और सुना होगा कई बार, उसको हम कहते हैं great depression of the world. Depression term आपने सुना है, इकोनॉमिक डिप्रेशन क्या होता है, जब प्रोडक्शन लेवल अपने लोवेस्ट पे पहुंच जाता है, लोवेस्ट लेवल पे, और उसके साथ एम्प्लॉयमेंट भी लोवेस्ट लेवल पे पहुंच जाता है, अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी हाई हो जाता है, मीन्स पूरे इकोनॉमी में प्रॉब्लम चल रही होती हैं। तो ऐसे ही 1929 में हो गया था, क्योंकि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुई। फिर उसके बाद जो गोल्ड स्टैंडर्ड था, गोल्ड स्टैंडर्ड कोलैप्स कर गया, जिससे पूरे वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम क्रिएट हुई और डिप्रेशन आ गया था। तो डिप्रेशन आने से एक और प्रॉब्लम क्या हुई, उस टाइम पे जितने भी इकोनॉमिस्ट थे उन्होंने सॉल्यूशन देने की कोशिश की, तो उन्होंने जो भी सॉल्यूशन दिए सारे सॉल्यूशन फेल हो गए, क्योंकि उस टाइम पे मैक्रो नाम के कोई इकोनॉमिक्स नहीं हुआ करती थी। एक इकोनॉमिक्स सिंपली इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट ही नहीं हुआ करता था, उसका नेम हुआ करता था उस टाइम पे पॉलिटिकल इकोनॉमी। तो पॉलिटिकल इकोनॉमी से रिलेटेड जितने भी इकोनॉमिस्ट थे उन्होंने जो भी थ्योरी सजेस्ट की वो सारी थ्योरीज फेल हो गई थी डिप्रेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। तो उसके बाद क्योंकि वो लोग क्या करते थे, वो लोग लेसेस फेयर पॉलिसी पे काम करते थे। Laissez faire means external interfere कुछ नहीं होना चाहिए, इकोनॉमी में सब कुछ अपने आप डिसाइड हो जाएगा, फुल एम्प्लॉयमेंट से लेके प्रोडक्शन से लेके सब अपने आप डिमांड और सप्लाई डिसाइड कर लेंगे। तो गवर्नमेंट इंटरफेयर को तो वो लोग मानते ही नहीं थे कि गवर्नमेंट का इंटरफेयर होना चाहिए। लेकिन क्या हुआ, जब डिप्रेशन की प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हुई, काफ़ी लंबे टाइम तक ये प्रॉब्लम चली, तो एक पर्सन का नाम आपने सुना होगा, नहीं सुना है तो कोई बात नहीं, उनका नाम है professor J M Keynes, professor John Maynard Keynes. तो जॉन मेनार्ड कीन्स कुछ अपनी सेट ऑफ थ्योरीज लेके आते हैं और उन थ्योरीज को जो भी कंट्री फॉलो करते हैं वो कंट्रीज डिप्रेशन की सिचुएशन से बाहर आ गई। तो हीरो की तरह आते हैं जे एम कीन्स और प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं। तो पहले क्या था, मैक्रो इकोनॉमिक्स को माना ही नहीं जाता था, मैक्रो इकोनॉमिक्स सारी थ्योरी मैक्रो से ही चलती थी और उन्हीं को बेस्ट माना जाता था। तो जे एम कीन्स अपनी एक बुक लेके आते हैं, बुक का नाम है जनरल Theory of employment, interest and money, इसको शॉर्ट में जनरल थ्योरी भी कहते हैं। तो इस बुक को लेके आते हैं और इसी बुक में जो कॉन्सेप्ट दिए हैं, जो सेट ऑफ थ्योरीज है, वही मैक्रो इकोनॉमिक्स को फेमस बनाती हैं कि मैक्रो इकोनॉमिक्स भी अपने आप में एग्जिस्ट करता है। जो थ्योरीज माइक्रो के लिए काम करती हैं तो वो कुछ कंडीशंस ऐसी हैं उनमें मैक्रो लेवल पे काम नहीं करेंगे। आगे हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे, कई सारे टॉपिक्स आएंगे जिन पर हम बात करेंगे कि किस तरीके से जो माइक्रो इकोनॉमिक्स की थ्योरीज हैं वो मैक्रो इकोनॉमिक्स पे एप्लीकेबल नहीं होती हैं। तो इस बुक के साथ एक नया एरा, नया एरा अराइज होता है। तो आगे जब हायर क्लास में इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो इनका जो थ्योरी, जो सेट ऑफ थ्योरीज हैं, इसके बाद में इन्होंने कई सारे बुक्स लिखी, केन्जियन रिवॉल्यूशन के नाम से जाने गए, क्योंकि उससे पहले की जो सारे इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स की जो थ्योरीज थी वो थ्योरीज काम नहीं कर पा रही थी। तो इन्होंने जो थ्योरीज थी एक केन्जियन रिवॉल्यूशन के नाम से उनको जाना गया। तो यहाँ पे जो ये यूनिट है जो हम डिस्कस करने वाले हैं, Aggregate Demand और Aggregate Supply यूनिट, ये हम पे पूरी जो थ्योरीज हैं, सारे जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ेंगे आगे, consumption function, saving function, short run equilibrium, वो सारी चीज़ें हम जो पढ़ेंगे वो किसने दी हैं, जे एम कीन्स ने। पहले बोर्ड में इस तरीके से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थे, लेकिन अब बोर्ड में भी इस तरीके से जे एम कीन्स के नाम से ही, प्रोफेसर कीन्स के नाम से कई सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो वहाँ पर कंफ्यूजन होता है कि प्रोफेसर कीन्स की कौन सी थ्योरीज हैं। हम पूरा चैप्टर डिस्कस कर लेते हैं लेकिन कीन्स का नाम नहीं सुना होता। तो इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग बिगिनिंग में ही बता दिया है कि जो थ्योरीज हैं इस यूनिट में, जो ट्वेल्व मार्क्स की जो यूनिट है, वो जे एम कीन्स की ही सारी थ्योरीज हैं। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं concept of aggregate demand and aggregate supply. Aggregate demand की जब हम बात करते हैं तो ये सारे टॉपिक्स जो हैं इस यूनिट में ये हम डिस्कस करते हैं। All these topics are related to short run. Short run की हम बात करते हैं। शॉर्ट रन मीन्स एक जो स्मॉलर पीरियड है उस पर हम बात करते हैं कि किस तरीके से इकोनॉमी में जो एम्प्लॉयमेंट है और आपका इनकम है, नेशनल इनकम है, वो किस तरीके से डिटरमाइन होती है। तो शॉर्ट रन की बात करते हैं, क्योंकि कीन्स की थ्योरीज पूरे शॉर्ट रन से रिलेटेड हैं। क्योंकि कीन्स कहते थे कि लॉन्ग रन में कोई भी ज़िंदा नहीं रहेगा, ना आप रहेंगे ना हम रहेंगे, तो लॉन्ग रन में सारे डेड हो जाएंगे, ये कीन्स का मानना था। तो उनकी थ्योरीज ये शॉर्ट रन का एक सेट है। तो कीन्स कहते हैं कि जो Aggregate Demand है, Aggregate Demand होता है सम टोटल ऑफ एक्सपेंडिचर, ठीक है। क्योंकि डिमांड को मेजर कैसे किया जाता है, डिमांड को हम मेजर करते हैं कि सारे जो एक्सपेंडिचर हैं उनको प्लस कर देते हैं। तो Aggregate Demand को कीन्स डिफाइन करते हैं sum total of expenditure on domestically produce goods and services in an economy in a financial year. तो फाइनेंशियल ईयर, क्योंकि एक टाइम पीरियड को हमें डिफाइन करना है तो हम एक फाइनेंशियल ईयर ले लेते हैं या अ ईयर भी उसको हम कह सकते हैं। तो क्या हो गया, sum total of expenditure. There are certain type of expenditure in an economy जिनको कि हमें यहाँ पे कंसीडर करना होता है। सर्टेन क्या कह सकते हैं कि सारी गुड्स और सर्विसेज, क्योंकि क्या है एग्रीगेट है। एग्रीगेट मतलब आप समझते हैं हम क्या कर देते हैं, इस डिमांड्स को सम टोटल कर लेते हैं। तो आता क्या क्या है इसमें, AD को जब हम डिफाइन करते हैं तो AD में इसके कंपोनेंट्स भी हम डिस्कस करते हुए जाएंगे साथ में। सबसे पहले इसमें कौन सा एक्सपेंडिचर आता है, हम बात करते हैं सी की। सी क्या है, सी हमें बताता है, सी है consumption expenditure of household, consumption expenditure of household. जो हाउस होल्ड हैं आपको पता है, आप हैं हम हैं, तो वो क्या करते हैं, जो भी स्पेंड करते हैं उसको हम कहते हैं, उसको सी से यहाँ पे डिनोट करते हैं, ठीक है। दूसरा जो है यहाँ पे हम ले लेते हैं, ये है जी। जी जी यहाँ पे डिनोट करता है गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर, तो जी आ गया आपका गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, ठीक है। Government expenditure, government as an agency कई तरीके से काम करती है। ये कंज्यूम भी करती है अपने ऑफिसेस के लिए, अपनी फर्म्स के लिए, और साथ ही ये क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करती है। तो यहाँ पे हम इसके गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर दोनों को यहाँ पे ले लेते हैं। गवर्नमेंट का जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है प्लस गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, इसको भी हम इसमें इंक्लूड कर लेते हैं। तो दोनों इसी में आगे गवर्नमेंट के कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट। तीसरा हम इसके कंपोनेंट्स में लेते हैं आई। ये आई डिनोट करता है investment expenditure of private sector, investment expenditure by private sector. ठीक है, प्राइवेट सेक्टर जो इन्वेस्टमेंट करता है उसको हम इसमें इंक्लूड करते हैं। जो इंडिविजुअल्स जो होते हैं जो इन्वेस्ट करते हैं वो इसमें आ जाता है। प्लस ये तीनों एक्सपेंडिचर हो गए, जो हाउस होल्ड ने किया, जो गवर्नमेंट ने किया, जो प्राइवेट इन्वेस्टर ने किया। अब क्या है, और एक एक्सपेंडिचर होता है। अब देखेंगे हमारे इसमें क्या बताते हैं, domestically produce goods and services. तो जो एक्स है ये एक्स बता रहा है किसको, एक्सपोर्ट को, क्योंकि जो हमारी कंट्री में जो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस हुई हैं गुड्स उनको अगर हम दूसरी कंट्री को बेच रहे हैं तो क्या उसको क्या कहेंगे, एक्सपोर्ट। इसमें से बाहर की कंट्रीज से जो हम मंगा रहे हैं, जो गुड्स हमारे यहाँ पर अवेलेबल नहीं हैं लेकिन कंज्यूम हो रही हैं, तो हम उनको अदर कंट्रीज से इंपोर्ट करते हैं। तो इंपोर्ट, यहाँ पे इंपोर्ट को हम डिनोट करेंगे बाय एम, तो एम क्या है, इंपोर्ट। ये एक्सपोर्ट्स हो गया आपका और ये इंपोर्ट हो गया। तो x माइनस एम इसको कहा जाता है नेट एक्सपोर्ट्स। ठीक है, ये बता रहा है कि जो domestically produce goods and services हैं उन पे कितना एक्सपेंडिचर हुआ है। ठीक है, तो ये बन गया आपका Aggregate Demand. ठीक है, ये इसके कंपोनेंट्स हो गए। आप इनको इलेबोरेट भी कर सकते हैं सेंटेंस के फॉर्म में कि किस तरीके से ये काम करते हैं। लेकिन क्या है, for the sake of simplicity, जब हम अभी इसका कर्व डराइव करेंगे Aggregate Demand का, तो हम इसको केवल टू सेक्टर मॉडल, देखो यहाँ पे आपका एक्सटर्नल सेक्टर भी है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर भी है, तो इसको समझने के लिए Aggregate Demand को हम इनको एक्सक्लूड कर देंगे, जी को भी और एक्स माइनस एम को भी। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, टू सेक्टर मॉडल। चाहे तो हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन इसको समझने के लिए हम क्या करेंगे, बाकी सेक्टर को एक्सक्लूड कर देंगे, हम केवल लेंगे सी और आई को। ठीक है, उसके बेसिस पर हम ही इस, इसको डराइव करेंगे।
तो सी, सी क्या बताया था मैंने आपको, सी क्या होता है, सी डिनोट करता है consumption expenditure made by the household, ठीक है। तो पहले हम इसका एक शेड्यूल बनाएंगे, उस शेड्यूल के बेस पे ही क्या करेंगे, Aggregate Demand को ड्राइव करेंगे, जो AD Curve होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने AD Schedule बना लिया है। AD Schedule जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम इसको टू सेक्टर मॉडल में ले रहे हैं, ठीक है। किस में है ये, टू सेक्टर मॉडल, ठीक है, और क्लोज इकोनॉमी ये मॉडल है, ठीक है। ये सब हम क्यों कर रहे हैं, for the sake of simplicity, AD के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए और इसके नेचर को समझने के लिए, ठीक है। तो टू सेक्टर मॉडल में हमने टू सेक्टर लिए हैं, ठीक है, एक प्राइवेट आपका हाउस होल्ड सेक्टर और एक फर्म का सेक्टर इन्वेस्टमेंट जहाँ से हमने लिया है। तो ये जो इनकम है इसको आप नेशनल इनकम भी कह सकते हैं। Different level of national income है, different level of national income पर आप देख रहे हैं ये कंजम्पशन लेवल यहाँ पर बताया गया है कि किस तरीके से जो अलग अलग लेवल ऑफ कंजम्पशन है उस पर सी का जो लेवल है कंजम्पशन का वो कितना है, ठीक है। आगे सी को भी हम कंजम्पशन फंक्शन को भी हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे देखना है, बस ये समझो आप यहाँ पे, ठीक है, कि जीरो लेवल ऑफ इनकम जब होती है, जब कंट्री की इनकम अगर जीरो है उस लेवल पे कुछ ना कुछ कंजम्पशन होता है, ठीक है। इस कंजम्पशन लेवल को ऑटोनॉमस कंजम्पशन कहा जाता है। जब हम कंजम्पशन फंक्शन पढ़ेंगे तो वहाँ पे इसको हम डिनोट करते हैं बाय द सी बार, ठीक है, जो कि फिक्स रहता है और zero level of income mean income ji income के साथ घटता बढ़ता नहीं, इनकम जीरो होगी तभी ये रहेगा, ठीक है। फिर उसके बाद एक एक कांस्टेंट रेट से बढ़ रहा है। एक कांस्टेंट रेट से बढ़ना भी हमने किस पर्पज से लिया है, only for the sake of simplicity, इसको समझने के लिए, ठीक है। नहीं तो क्या हो जाएंगे, चीज़ें कॉम्प्लेक्स होते जाएंगी और जो पर्पज है हमारे AD को समझना वो पूरा नहीं होगा। ऐसे ही यहाँ पे ये इन्वेस्टमेंट है जो कि बता रहा है कि डिफरेंट लेवल ऑफ इनकम पे इन्वेस्टमेंट का लेवल क्या क्या है, ठीक है। तो जीरो, और इसको भी देखो आप, देख हर लेवल पर हमने क्या लिया है, हंड्रेड, ठीक है। तो जब हंड्रेड लिया है, इनकम लेवल से इसको फ़र्क नहीं पड़ रहा, जीरो पे भी है और फाइव हंड्रेड पे भी सेम लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट है। तो इसका मतलब है कि ये भी हमने सेक ऑफ सिंप्लिसिटी क्या ले लिया है, कांस्टेंट ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट ले लिया। अब क्या होगा, यहाँ पर आप देखेंगे हमें AD फाइंड हो गया है टू सेक्टर मॉडल और क्लोज इकोनॉमी में C प्लस आई, सी और आई को हमने ऐड कर दिया है तो Aggregate Demand फाइंड हो गई है।
अब आप देखेंगे कि हम Aggregate Demand Curve को कैसे डिराइव करते हैं इस शेड्यूल से। तो यहाँ पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हमने बनाई है। एक्स एक्सिस पर हम नेशनल आउटपुट जो है, नेशनल इनकम कहते हैं जिसको, वाई को डिनोट किया है, ये वाली वैल्यूज़ को हम शो करेंगे। और इस पे जो आपकी वाई एक्सिस है उस पर हम Aggregate Demand को यहाँ पे शो कर रहे हैं, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे जो Aggregate Demand का लेवल है उन पॉइंट्स को हम आ, मिलाएंगे तो हमें Aggregate Demand जो AD Curve है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो जीरो से स्टार्ट करते हैं। जीरो पे क्या है, अगर इनकम का लेवल जीरो होता है तो यहाँ पे Aggregate Demand का लेवल होता है कितना, 150, तो ऑलमोस्ट ये वाला पॉइंट आएगा। फिर आप देखेंगे 100 लेवल जो है, 100 लेवल पे है आपका कितना, 100 के सामने पॉइंट आउट कर देंगे, यहाँ पे आ जाएगा ऑलमोस्ट ये वाला पॉइंट। फिर आप देखेंगे 200 पे कितना है, 250, 250 वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। और उसके बाद 300 लेवल पर आप देखेंगे कितना है, 300 है, तो ये आ जाएगा यहाँ पे। और उसके बाद 400 पे कितना है, 350, 350, 400 लेवल पे आ जाएगा ऑलमोस्ट यहाँ पे। और 500 पे कितना है, 400 वैल्यू जो है वो आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इसको ये कर दें, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, हम इसको मिला देंगे इस लाइन को, तो हमें मिल जाएगा Aggregate Demand Curve, ठीक है। अब स्केल से ड्रॉ करेंगे तो सीधी लाइन ज़रूर आएगी, क्योंकि सारी वैल्यूज़ क्या हैं, कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रही हैं। तो ये आ गया हमारा कौन सा Aggregate Demand Curve C plus I, ठीक है। एक्स एक्सिस पर नेशनल इनकम या आउटपुट, यहाँ पे Aggregate Demand, तो इसको मिलाएंगे तो हमें मिल जाएगा Aggregate Demand Curve, जिसको कि हम कहते हैं सी प्लस आई। ये हमेशा ध्यान रखना कहाँ से शुरू होता है, फ्रॉम the Y axis, ठीक है, यहाँ से शुरू होगा। और ये वाला पोर्शन जिसको कि हम क्या कहते हैं ऑटोनॉमस कंजप्शन, ये होता है हमेशा, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है Aggregate Supply. इसको हम देखते हैं Aggregate Supply क्या होता है, कीन्स ने इसके बारे में क्या कहा। एक्चुअली कीन्स ने ज़्यादा इंपॉर्टेंस Aggregate Supply को दी ही नहीं। कीन्स Aggregate Supply को ये मानते थे कि AD का लेवल जो होगा, मीन्स Aggregate Demand का जो लेवल होगा उसके इक्वल ही ये अपने आप क्या हो जाएगी, Aggregate Supply हो जाएगी, ठीक है।
तो वो इसको परफेक्टली इलास्टिक मानते थे, कहते थे Aggregate Demand का जो लेवल है, Aggregate Supply उतनी अपने आप एडजस्ट हो जाती है। तो उन्होंने कहा था कि जो इसके कंपोनेंट्स हैं वो कंपोनेंट्स हैं सी मीन्स कंजप्शन, जिसके हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, एस ये क्या है, सेविंग, एस क्या है, सेविंग्स, ठीक है। और ये सेविंग्स किसी इंडिविजुअल सेविंग्स की बात नहीं हो रही है, ये पूरे कंट्री की सेविंग्स की बात हो रही है कि इकोनॉमी में पूरे कितने सेविंग हो रहा है। ऐसे ही कंजम्पशन की भी जो है वो पूरा इकोनॉमी के कंजम्पशन की बात होती है। तो दो कंपोनेंट्स हैं Aggregate Supply के, सी प्लस एस। ये वाई का लेवल है, डिफरेंट लेवल ऑफ इनकम जो है इकोनॉमी में वाई का वो ये है। आ, पिछले शेड्यूल में भी सेम यही था। इस पे ऐसे कंजम्पशन लेवल जो पिछले शेड्यूल में था सेम कंजम्पशन शेड्यूल है। अब यहाँ पे एक नया है सेविंग्स। आपने देखा कि जब इनकम का लेवल क्या है, जीरो है, तो कुछ कंजम्पशन हो रहा है। इट मीन्स उस साल सेविंग्स तो हो नहीं रही है उस टाइम पे, क्योंकि इनकम जीरो है लेकिन फिर भी कंज्यूम कर रहे हैं। तो सेविंग्स की जगह क्या हो रही है, डिससेविंग्स हो रही है, सेविंग माइनस में है। फिर जब इनकम का लेवल बढ़ रहा है, कंजम्पशन भी बढ़ रहा है, लेकिन कंजम्पशन का लेवल इनकम लेवल से कम है, तो इट मीन्स इनकम का वो पार्ट जो कि कंज्यूम नहीं हो रहा है उसको हम कहते हैं सेविंग्स। तो Aggregate Supply consumption plus saving से ही मिलके बनता है, ठीक है। तो आप देखेंगे C प्लस एस को हमने क्या किया, ऐड करके ये सारी वैल्यूज़ फाइंड कर ली हैं। तो आप देखोगे कि Y का लेवल और Aggregate Supply का लेवल क्या है, दोनों सेम है, ठीक है। तो इस कर्व को अब हम ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे देखो ये पॉइंट ऑफ ओरिजिन है, पॉइंट ऑफ सेम ऐसे ही हमने यहाँ पे एक्स एक्सिस पे नेशनल इनकम या जिसको हम Y कहते हैं वो शो किया हुआ है, और यहाँ पे Aggregate Supply शो किया हुआ है। तो आप देखो जब जीरो लेवल ऑफ इनकम है तो Aggregate Supply भी जीरो है, एक पॉइंट हमें मिल गया यहाँ पे है। सेकंड पॉइंट आप देखेंगे जब हंड्रेड है तो ये भी हंड्रेड है, जब ये टू हंड्रेड है तो ये भी, इसका लेवल भी क्या है, टू हंड्रेड है, इसका लेवल थ्री हंड्रेड है तो ये भी थ्री हंड्रेड है, मीन्स ऑलमोस्ट सेम है। फोर हंड्रेड लेवल पे ये फोर हंड्रेड है, देन फाइव हंड्रेड लेवल पे फाइव हंड्रेड है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये एक हमें Aggregate Supply की एक लाइन मिल रही है, ठीक है। और ये Aggregate Supply की जो लाइन है A S, A S is equal to C plus S, ठीक है, Aggregate Supply. और ये किसके इक्वल होती है, this is always equal to Y, ठीक है। तो A S is equal to C plus S भी कह सकते हैं और Y is equal to C plus S भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे जो एंगल बनता है, हमेशा ये ध्यान रखना, ये एंगल बनता है 45 डिग्री एंगल Aggregate Supply या वाई का। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए कि दोनों वाई और ए एस यहाँ देखेंगे दोनों वैल्यू सेम है, तो जब दोनों वैल्यू सेम है उनको हम एक को एक्स एक्सिस पे और सेम वैल्यू को वाई एक्सिस पे डिनोट करेंगे तो हमेशा आपको दोनों एक्सिस से एक इक्वल डिस्टेंस की लाइन, तो 45 डिग्री 90 डिग्री है कंप्लीट, तो 45 डिग्री और 45 डिग्री, तो इसलिए ये लाइन क्या मिली है आपको 45 डिग्री की। हमेशा बनाते टाइम इसको ध्यान रखना, ठीक है। तो Aggregate Supply C plus S आपको पता चल गया। तो इसमें हम इतना ही डिस्कस करेंगे AD और AS कॉन्सेप्ट को। नेक्स्ट जो हमारे जो अगली क्लासेस होंगी उसमें हम consumption function, saving function, short run equilibrium और इसके जो इम्पोर्टेंट न्यूमेरिकल हैं उनको भी आगे आने वाली क्लासेस में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.